जय हिंद, वंदे मातरम। आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल PRASAD CLASSES में। तो दोस्तों ये क्लास आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप किसी भी एग्जाम के लिए तैयारी करते हैं, बिहार पुलिस कांस्टेबल करें या SSC GD, SSC MTS, Delhi police या रेलवे, किसी भी एग्जाम की अगर आप तैयारी करते हैं तो ये क्लास आप सबके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, साइंस का क्लास। और आज मैं साइंस का एक इंपॉर्टेंट चैप्टर आप सबों के बीच लेकर आया हूँ, कंकाल तंत्र, जहाँ से कि आपके एग्जाम में प्रश्न पूछे जाते हैं और बहुत सारे प्रश्न पूछे जाते रहे यहाँ से और आपके एग्जाम में इंपॉर्टेंट प्रश्न होते हैं। तो दोस्तों आज इस लेसन से बहुत सारे प्रश्न हम लोग देखने वाले हैं जो कि आपके एग्जाम में पूछे गए हैं और जो प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं वो सारे प्रश्नों को हम लोग इस सेशन में देखने वाले हैं। तो आप लोग शुरू से अंत तक इस सेशन में बने रहिएगा, शुरू से अंत तक। तो जल्दी से सभी लोग लाइव क्लास में जुड़ जाइए। सभी को गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग। तो चलिए दोस्तों हम लोग सेशन को स्टार्ट करते हैं। देखिए दोस्तों आपका पहला प्रश्न क्या बनने वाला है इस लेसन से और आपके एग्जाम में यह प्रश्न पूछा भी गया है, मानव भ्रूण में हृदय स्पंदन कब प्रारंभ होता है? मानव भ्रूण में हृदय स्पंदन कब प्रारंभ होता है? तो विकास के चौथे या पांचवें सप्ताह में होता है, ठीक है। और ये प्रश्न आपके एग्जाम में पूछा गया और ये प्रश्न आपके बिहार पुलिस में भी पूछा गया है, रेलवे में भी पूछा गया है, ग्रुप डी में भी पूछा गया है। इंपॉर्टेंट प्रश्न है। मनुष्य की खोपड़ी में कितनी अस्थियां होती है? तो 29 होता है। और आपके इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आपको एकदम याद रखना है और स्टार बनाकर लिख लेना है। चलिए दोस्तों देखते हैं अगला प्रश्न क्या बनने वाला है इस लेसन से। प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रण केंद्र कहाँ स्थित होता है? और ये भी इंपॉर्टेंट प्रश्न है मेरे भाई, क्योंकि आपके एग्जाम में ये भी प्रश्न पूछा गया है। कशेरु रज्जु में इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब चलिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। देखिए दोस्तों वयस्क मानव में कितनी अस्थियां होती है? तो 206 अस्थियां होती है। इंपॉर्टेंट प्रश्न है और एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है मेरे भाई। चलिए दोस्तों नेक्स्ट देखते हैं। देखिए दोस्तों ये प्रश्न आपके एग्जाम में बन सकता है और पूछा भी गया है। नाखून काटते समय दर्द नहीं होता है क्योंकि नाखून मृत कोशिकाओं के द्रव्य द्वारा बने होते हैं जिनमें रक्त संरचना नहीं होती है, ठीक है। और ये भी आपका प्रश्न पूछा जा सकता है कि नाखून जो होता है वो नाखून में क्या पाया जाता है, ठीक है। आपसे ये प्रश्न पूछा जा सकता है, या मृत कोशिका या जीवित कोशिका, ये भी प्रश्न पूछा जा सकता है आपके एग्जाम में, ठीक है। देखिए दोस्तों अगला प्रश्न बन सकता है कि हमारे शरीर का सबसे दृढ़ भाग कौन सा है, ठीक है। और ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है और आपके एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है। अगर याद नहीं है मेरे भाई तो नोट्स बना रहे उसमें एकदम स्टार देकर लिखना, स्टार देकर लिखना, क्योंकि इंपॉर्टेंट प्रश्न और आपके एग्जाम में पूछा जाता है हमेशा, ठीक है। देखिए दोस्तों अगला प्रश्न पूछा जाएगा कि शल्य क्रिया में आर्थ्रोप्लास्टी का, का क्या कार्य है। ये भी प्रश्न आपके एग्जाम में पूछा गया है कि शल्य क्रिया में आर्थ्रोप्लास्टी का क्या कार्य है, तो जोड़ का प्रतिस्थापन करना, ठीक है। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, एग्जाम में पूछा गया है, रेलवे और एसएससी एमटीएस दिल्ली पुलिस में ये पूछा गया प्रश्न है।
देखिए दोस्तों, अगला प्रश्न यह है, बन सकता है कि मानव शरीर में सबसे छोटी हड्डी कान की होती है जिसमें स्टेपीज कहा जाता है। ये भी प्रश्न पूछा जा सकता है कि मानव शरीर में सबसे छोटी हड्डी कौन सी है या छोटी हड्डी कहाँ पाई जाती है, ये प्रश्न आपके एग्जाम में बन सकते हैं और पूछे भी गए। अगला प्रश्न एग्जाम में बन सकता है और ये प्रश्न आपके एग्जाम में पूछा भी गया है, मानव शरीर के सबसे लंबी अस्थि कौन सी होती है? तो फीमर होती है और ये कहाँ पाया जाता है? तो आपकी पैर में पाया जाता है, ठीक है। ये सबसे बड़ी अस्थि है, लंबी अस्थि है, ये आपके इंपॉर्टेंट प्रश्न और आपके एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। अब देखिए दोस्तों, कशेरुक रज्जु में कितने जोड़ी तंत्रिका होती है, ये भी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आपके एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है, ग्रुप डी में पूछा गया है, तो इकतीस जोड़ है। अब देखिए दोस्तों, अगला प्रश्न क्या बन सकता है कि मनुष्य के शरीर में पसलियों के कितने जोड़े पाए जाते हैं। दोस्तों इंपॉर्टेंट प्रश्न है, जो अभी दिल्ली पुलिस एग्जाम हुआ था उस एग्जाम में ये प्रश्न पूछा गया है और S S C M T S जो एग्जाम हुआ था उस एग्जाम में ये प्रश्न पूछा गया है मेरे भाई, तो आप सबके लिए इंपॉर्टेंट है। अगर जो याद ना हो, जो मालूम ना हो, वो आप सब नोट्स बना रहे हैं, उस नोट्स में लिखा कीजिए, क्योंकि एग्जाम के समय रिवाइज करने के बाद आपकी तैयारी और अच्छी हो जाएगी। अब देखिए दोस्तों, अगला प्रश्न क्या बन सकता है आपके एग्जाम में कि वयस्क मानव के शरीर में जल का प्रतिशत कितना होता है। ये भी प्रश्न आपके एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है मेरे भाई, एकदम नोट्स में लिख लो, याद नहीं है तो पैंसठ परसेंट, ठीक है। देखिए दोस्तों, अगला प्रश्न बन सकता है कि अस्थि एवं दंत निर्माण हेतु क्या आवश्यक है। वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है और यह ग्रुप डी और बिहार पुलिस में प्रश्न पूछा गया है, कैल्शियम और फास्फोरस, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है, एकदम आपको ध्यान में रखना है और नहीं याद है तो लिख लीजिए। अगला प्रश्न बन सकता है, मानव शरीर की सबसे मजबूत पेशियाँ कौन सी है, ठीक है, जबड़ों की, ठीक है। इंपॉर्टेंट प्रश्न है और यह एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है, ठीक है मेरे भाई, एकदम ध्यान देना इस पे। देखिए दोस्तों, आपका एक इंपॉर्टेंट प्रश्न बन सकता है कि मानव के जीवन काल में कितने दांत दो बार आते हैं। मानव के जीवन काल में कितने दांत दो बार आते हैं, तो बीस दांत दो बार आते हैं और इंपॉर्टेंट प्रश्न एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है, तो इस बात को भी आपको ध्यान में रखना है। चलिए दोस्तों, नेक्स्ट प्रश्न की तरफ देखते हैं, कौन सा प्रश्न आपके एग्जाम के लिए बन सकता है या पूछा भी गया है। देखिए दोस्तों, अगला प्रश्न इस लेसन से बन सकता है कि मानव शरीर की सबसे बड़ी गुहा कौन सी है, ठीक है, और एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, एकदम स्टार बना के लिख लो मेरे भाई नोट्स में, क्योंकि ये बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, ग्रुप डी में, S S C G D, और ये आपका क्या पूछा गया है, एम टी एस में भी पूछा गया है, ठीक है। अब देखिए दोस्तों, अगला प्रश्न बन सकता है कि त्वचा पर चोट लगने के बाद इसका पुनरुद्भवन किसके द्वारा किया जाता है, ठीक है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इस बिहार पुलिस में तो अभी तक नहीं पूछा गया मेरे भाई, घनाकार उपलका, ठीक है। अब देखिए दोस्तों, अगला प्रश्न बन सकता है कि कुंडरा किसको जोड़ती है, कुंडरा जो है किसको जोड़ती है, तो ये पेशी को अस्थि से जोड़ती है। स्नायु किसको जोड़ती है, तो अस्थि को अस्थि से जोड़ती है। ये दोनों इंपॉर्टेंट है और ये एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है मेरे भाई, इस पे ध्यान दे दीजिएगा।
अब देखिए दोस्तों अगला प्रश्न बन सकता है कि स्नायु एवं कंडराएं कैसे ऊतक हैं, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट है, ये ग्रुप डी में पूछा गया है, एनटीपीसी में पूछा गया है, संयोजी ऊतक है। अस्थि का मैट्रिक्स किस प्रोटीन का बना होता है? तो ओसिन का बना होता है, ठीक है। ये प्रश्न अभी तक ग्रुप डी में ही पूछा गया, एनटीपीसी में पूछा गया, दिल्ली पुलिस में पूछा गया। अगला प्रश्न देखते हैं, अस्थियों को कठोर बनाने वाले लवण मुख्यतः क्या होते हैं, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम के व्यू से इंपॉर्टेंट है, अगर लिखना चाहते हैं तो लिख सकते हैं, कैल्शियम और मैग्नीशियम के फास्फेट्स, ठीक है। देखिए दोस्तों अगला प्रश्न है कि कौन लसिका में किन रुधिराणुओं की अनुपस्थिति होती है? तो लाल रुधिराणु की, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है, ये ग्रुप डी में पूछा गया, एनटीपीसी में पूछा गया है, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। अब देखिए दोस्तों अगला प्रश्न क्या बन सकता है, कौन सा प्रोटीन त्वचा, बाल, नाखून, सींग तथा खुर के निर्माण में सहायक होते हैं? इंपॉर्टेंट प्रश्न है, वेरी इंपॉर्टेंट है, बिहार पुलिस में भी पूछा गया, दिल्ली पुलिस में भी पूछा गया, एसएससी एमटीएस में, जीडी में भी पूछा गया, तो कीरेटिन, ठीक है, इंपॉर्टेंट प्रश्न। अस्थियों में कौन सा प्रोटीन पाई जाती है? ये भी इंपॉर्टेंट प्रश्न है आपके एग्जाम के व्यू से, ओसिन। अब देखिए दोस्तों अगला प्रश्न जो बन सकता है कि अस्थियों में मुख्यतः कौन से अकार्बनिक पदार्थ पाए जाते हैं? तो कैल्शियम तथा मैग्नीशियम, ठीक है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसे भी आप लिख लीजिए, अगर याद ना हो तो स्टार बनाकर। अब देखिए दोस्तों अगला प्रश्न बन सकता है, मज्जा गुहा का निर्माण किस प्रकार की कोशिकाएं करती है? ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ग्रुप डी में, एनटीपीसी में, दिल्ली पुलिस में, एसएससी जीडी में पूछा गया प्रश्न है, ठीक है मेरे भाई, अगर याद ना हो तो इसे स्टार देकर लिख लिया करो। अस्थियों का निर्माण किन ऊतकों से होता है? तो संयोजी ऊतकों से होता है, ये भी इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है। अब देखिए दोस्तों अगला प्रश्न क्या है कि शिशुओं में कुल कितनी अस्थियां पाई जाती है? तो तीन सौ पाई जाती है, ये भी आपके एग्जाम में पूछा गया है बिहार पुलिस में। अब देखिए दोस्तों अगला प्रश्न है कि मानव शरीर के किस अंग में सबसे अधिक अस्थियों की संख्या होती है? तो हाथ में, ये भी इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में पूछ सकता है और ये आपके दिल्ली पुलिस में पूछा गया था। देखिए दोस्तों अगला प्रश्न क्या बन सकता है आपके एग्जाम के व्यू से कि किस प्रकार की संधियों द्वारा हमारी खोपड़ी की अस्थियां परस्पर जुड़ी होती है, ठीक है, ये भी प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। अचल संधि, ये इंपॉर्टेंट है, इसे भी आपको ध्यान में रखना है, ठीक है मेरे भाई, एकदम आपको ध्यान में रखना इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आप नोट्स बना लीजिए अगर आपको याद ना हो तो, ठीक है। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, इस चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबा ऑल प्रेस कर दे ताकि ऐसे वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। और दोस्तों डेली जो है ये क्लास जो साइंस की क्लास है आपको नौ तीस में देखने को मिलेगा और इस क्लास के पहले आपको हिंदी की क्लास देखने को मिल जाएगी सात तीस में, जिसमें हम लोग उसमें ट्वेंटी लगभग थर्टी प्रश्नों को देखते हैं रोज़ सुबह।
तो और अगला जो क्लास होता है इस साइंस के बाद अगला आपका जो क्लास होता है वह दो तीस में होता है, जिसमें हम लोग देखते हैं ऑब्जेक्टिव प्रश्न हो क्या प्रश्न। और उसके बाद आपकी रात की क्लास होती है नौ बजे, जिसमें हम लोग ऑब्जेक्टिव प्रश्न देखते हैं। अगर इन सारे क्लासों को देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन और प्रेस कर दीजिएगा, ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो दोस्तों फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।